चाहे आपको मसल गेन करना हो या फिर फैट लॉस करना हो, दोनों ही केसेस में आपके लिए Resistance Training बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बट Resistance Training एक्चुअली होती क्या है, क्या फैक्टर्स उसको अफेक्ट करते हैं, किस तरह से हम अपने वर्कआउट्स को ज़्यादा इफेक्टिव बना सकते हैं, कैसे हम अपने वर्कआउट्स में खुद से चेंजेस कर सकते हैं। तो पिछली video में भी मैंने बोला था, इस चैनल पर हम जो भी टॉपिक डिस्कस करेंगे हमारा गोल यही रहेगा कि हम उसके पीछे की साइंस को समझें। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि Resistance Training या फिर Strength TRAINING भी हम बोल सकते हैं, उसके पीछे की साइंस क्या है और उसको क्या फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं। कुछ लोगों के लिए ये video बोरिंग हो सकती है, पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारी चीज़ें आपको इस video में सीखने के लिए मिलेंगी। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप ये video लास्ट तक ज़रूर देखना। ऑल्सो इस चैनल पर मेरा गोल यही रहता है कि मैं इस तरह की वीडियोस बनाऊं जिनको देखने के बाद आपको मदद मिले अपने फिजिक को नेक्स्ट लेवल तक ले जाने के लिए। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आती है then make sure आप video को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो Strength TRAINING के बेसिकली पांच प्रिंसिपल्स होते हैं: intensity, volume, frequency, rest and tempo. अगर हम इन पांचों में से किसी एक भी चीज़ को चेंज करते हैं then उसकी वजह से डेफिनेटली हमारी ट्रेनिंग चेंज होगी, हमारा वर्कआउट या वर्कआउट प्लान उसकी वजह से अफेक्ट होगा। So will see one by one के पांचों फैक्टर्स किस तरह से हमारी ट्रेनिंग को अफेक्ट करते हैं एंड इन पांचों की इंपॉर्टेंस क्या है। तो सबसे पहली चीज़ है Intensity. अब Intensity को अगर सिंपल शब्दों में मैं समझाऊं तो आप समझ सकते हो कि आप कितना ज़्यादा हैवी वेट्स लिफ्ट कर रहे हो वो आपकी Intensity बताता है। जितना ज़्यादा हैवी वेट्स आप लिफ्ट करोगे उतना आपकी वर्कआउट की Intensity ज़्यादा होगी। तो फॉर एग्जांपल आपने इस हफ्ते किसी एक्सरसाइज पर एक्स अमाउंट ऑफ वेट उठाया, अगर आप अगले हफ्ते एक्स में थोड़ा सा एडिशन करते हो तो आप कह सकते हो कि आपने अपनी Intensity को इंक्रीज किया है। तो the more weight you add on to the bar the more intense your workout is going to be, या फिर the more intensity you are applying in your workout. तो सबसे पहला फैक्टर यही है। तो जितना ज़्यादा वेट हम लोग लिफ्ट करेंगे उतना उस हिसाब से हमारी बॉडी अलग तरीके से रिस्पॉन्ड करेगी। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने एक ऑप्टिमम वेट सेलेक्ट नहीं किया है, अगर आपने बहुत ज़्यादा हैवी वेट सेलेक्ट कर लिया है, Intensity बहुत ज़्यादा हैवी रख ली है, तो भी वो आपके लिए नुकसानदायक है, क्योंकि वो इंजरी भी कर सकता है, आपकी ग्रोथ उतनी ज़्यादा नहीं होगी, बॉडी ज़्यादा फटीग्ड फील करेगी। अगर आपने Intensity बहुत ही ज़्यादा लो रख दी तो आपको उतना ज़्यादा आप एक तरह से एंड्योरेंस ट्रेनिंग करने लग जाओगे। तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप एक आइडियल वेट चुनो जिस पे आपकी Intensity uh, आपके गोल के हिसाब से आप डिसाइड करके उसको चूज़ कर सको। सो आप अपनी Intensity को चेंज करके अपने वर्कआउट को चेंज कर सकते हो। दूसरा फैक्टर है Volume. अगर आप वर्कआउट करते हो तो आपने ज़रूर सुना होगा कि एक मसल को हमें कितना ज़्यादा Volume रखना चाहिए, या फिर वर्कआउट्स में हमारे हाई Volume वर्कआउट्स होते हैं, लो Volume वर्कआउट्स होते हैं।
तो Volume का एक्चुअली मतलब क्या होता है? Volume का सीधा सीधा मतलब होता है how much work you are doing, या फिर एक पर्टिकुलर मसल कितना ज़्यादा वर्क कर रही है, उस चीज़ को हम Volume कहते हैं। सिंपल भाषा में समझोगे तो सेट्स और रेप्स कितने ज़्यादा लगा रहे हो आप, तो जितने ज़्यादा सेट्स और रेपिटेशंस आप लगाओगे उतना ज़्यादा आपका Volume होगा, जितने कम सेट्स और रेप्स आप लगाओगे उतना कम आपका Volume होगा। तो ये चीज़ समझने की ज़रूरत है। जो हमने Intensity की बात डिस्कस की, तो अगर Intensity हमारी ज़्यादा होगी तो Volume हमारा कम होगा, अगर Intensity हमारी कम होगी तो Volume हमें ज़्यादा रखना पड़ेगा। तो आ, दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हैं एक दूसरे के। तो जितने ज़्यादा सेट्स और रेपिटेशंस के साथ आप खेलोगे उस हिसाब से आप अपने वर्कआउट प्लान को एडजस्ट कर सकते हो। तो ये भी एक फैक्टर है जो आपकी ट्रेनिंग को इम्पैक्ट करता है। तीसरी चीज़ है Frequency. तो हमने Intensity की बात की, कितना हैवी वेट हम लिफ्ट कर रहे हैं, हमने ये बात की कि हम कितने सेट्स और रेपिटेशन लगा रहे हैं, बट Frequency होता है कि आप एक वीक में कितनी बार उस मसल को ट्रेन कर रहे हो। तो आप हो सकता है कि एक मसल को हफ्ते में एक ही बार ट्रेन करो, कुछ लोग दो बार करते हैं, कुछ लोग तीन बार भी करते हैं। तो Frequency होता है कि आप कितना फ्रीक्वेंटली उस मसल को बार बार ट्रेन कर रहे हो। तो Frequency भी आपकी ट्रेनिंग को और आपकी रिकवरी दोनों चीज़ों को अफेक्ट करेगी। अगर आप बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली वर्कआउट करोगे तो आपकी शायद मसल्स रिकवर ना हो पाए, आप Frequency बहुत ज़्यादा कम रखोगे तो शायद आप उतना आ, एक तरह से लोड ना दे पाओ मसल के ऊपर। तो Frequency भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है Resistance Training का। फोर्थ पॉइंट जो हमारा है वो है Rest. Rest से मेरा मतलब यहाँ पर ये है कि आप अपने सेट्स के बीच में, अपनी एक्सरसाइजेस के बीच में कितना ज़्यादा Rest ले रहे हो, इस चीज़ से भी आपकी ट्रेनिंग अफेक्ट होती है। फॉर एग्जाम्पल, आपने एक सेट लगाया बेंच प्रेस का, उसके बाद आपने पाँच से दस मिनट का Rest ले लिया, तो it is not going to help you that much. हो सकता है कि अगर आप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ के लिए ट्रेन कर रहे हो तो आपको इतने लंबे लंबे Rest इंटरवल्स लेने पड़े, बट हाइपरट्रॉफी के लिए जो नॉर्मली Rest इंटरवल सजेस्ट किया जाता है वो होता है सिक्सटी टू नाइन्टी सेकेंड्स। सो एक से डेढ़ मिनट से ज़्यादा अगर आप Rest ले रहे हो तो एक तरह से आप एक्स्ट्रा Rest ले रहे हो। तो Rest में अगेन डिपेंड करेगा, जितनी ज़्यादा आपकी Intensity होगी उतना आपको ज़्यादा Rest लेना पड़ेगा। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है Intensity के। तो अगेन आप जब Rest के साथ खेलोगे कि Rest कम लेना है किसी वर्कआउट में, किसी वर्कआउट में Rest ज़्यादा लेना है, उसकी वजह से भी आपका जो वर्कआउट है वो चेंज होगा, आपकी जो ट्रेनिंग है वो चेंज होगी और आपकी बॉडी डिफरेंट तरीके से रेस्पॉन्ड करेगी। तो Rest कितना रखना है, कैसे रखना है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। ओके, पांचवा और लास्ट पॉइंट जो आज हमारा है वो है Tempo. Tempo से मेरा मतलब है कि जब आप कोई एक्सरसाइज परफॉर्म कर रहे हो तो आप किस स्पीड पे परफॉर्म कर रहे हो, आपकी मसल कितनी देर तक लोड के अंडर रह रही है, जिसको हम बोलते हैं टाइम अंडर टेंशन। तो जब आप कोई भी एक्सरसाइज परफॉर्म कर रहे हो, अगर आप बहुत ज़्यादा तेज़ एक्सरसाइज को परफॉर्म करते हो तो मे बी अगर आपका गोल एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ बिल्ड करना है तो वो आपको हेल्प कर सकता है।
बट अगर आप स्लोली परफॉर्म करोगे तो आपकी मसल ज़्यादा देर तक टेंशन के अंडर रहेगी, लोड के अंडर रहेगी और मसल ग्रोथ के लिए वो चीज़ ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। तो अलग-अलग तरीके से हर एक्सरसाइज को परफॉर्म किया जाता है। कुछ एक्सरसाइजेस को एक्सप्लोसिवली परफॉर्म किया जाता है, कुछ एक्सरसाइजेस को बहुत ज़्यादा स्लोली परफॉर्म किया जाता है, आ, कुछ एक्सरसाइज को दोनों तरीके से परफॉर्म कर सकते हो आप। तो टाइम अंडर टेंशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, Tempo बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे भी आप अपने Tempo को एडजस्ट करोगे डिफरेंट डिफरेंट एक्सरसाइजेज में, उस हिसाब से आपकी ट्रेनिंग इफेक्ट होगी और आपको रिजल्ट भी उसी हिसाब से मिलेंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि हर एक्सरसाइज में स्लो ही परफॉर्म करना होता है, but it's up to you, it's up to the body type also कि आपका किस तरह का बॉडी टाइप है, आपको किस तरह से ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं। But again it's a factor that affects your training. So guys this is it for today's video. I hope आप लोगों को video पसंद आई होगी, समझ में आया होगा। uh, पांच फैक्टर्स जो आपकी ट्रेनिंग को अफेक्ट करते हैं। इसमें सिर्फ मैंने फैक्टर्स को एक्सप्लेन किया है। इस video का जो सेकेंड पार्ट आएगा उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि जैसे Intensity हमने डिस्कस किया तो हमारे वन रेप मैक्स का कितना परसेंट होना चाहिए हाइपरट्रॉफी रेंज में जाने के लिए, Volume हमें कितना रखना चाहिए, कितने सेट्स परफॉर्म करने चाहिए, कितने रेपिटेशंस परफॉर्म करने चाहिए, Tempo क्या होना चाहिए, Rest कितना लेना है, मसल बिल्डिंग अगर हम करना चाहते हैं तो, तो वो चीज़ हम इस video के सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे कि एक्चुअली ये फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, हमें पता चल गया है, लेकिन कितना कितना क्या कैसे रखना चाहिए ताकि हमें मैक्सिमम रिजल्ट मिले, वो हम नेक्स्ट video में डिस्कस करेंगे। तो make sure you hit the like button and you subscribe to the channel ताकि आप नेक्स्ट video मिस ना करें। I will see you in the next video. Till then be safe, be strong and जय हिंद।